Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ Zigzag Style French Braid की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही सुंदर एंड स्टाइलिश लुक देगा ये वाला हेयर स्टाइल आपको। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जो हमने चीर निकालना है ना, वो आप कॉम की हेल्प से बड़ी आसानी से या किसी भी स्टिक की हेल्प से इस तरह से ये चीर निकाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर लुक देगा आपको ये वाला हेयर स्टाइल। बहुत इजी है इसे करना, सिर्फ आप ध्यान से देखिए कि मैंने इस हेयर स्टाइल को किस तरह से किया है। अगर आपको French braid बनानी आती है तो आप इस हेयर स्टाइल को बहुत ही ईजी तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने चीर निकाला है Zigzag Style में। उसके बाद जिस तरह से हम French braid करते हैं, फ्रंट के थोड़े से बाल लेकर फिर हमें दोनों साइड से लेयर्स लेते जाना है, पतली पतली लेयर लेते जाना है। तो इस हेयर स्टाइल को करने के लिए आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, ऑयल फ्री होने चाहिए। आप चाहे तो अपने बालों में थोड़ा सा सीरम लगा सकती हैं, जिससे कि आपके बाल बिल्कुल स्मूथ सिल्की हो जाएंगे। तो देखिए इस तरह से आपको लेयर लेते जाना है। दोनों जो हमने बीच में चीर निकाला है ना, उस पहले आपको इस साइड बनानी है, फिर दूसरे लेफ़्ट साइड, फिर राइट साइड, दोनों को साथ में मिक्स नहीं करना है। लेयर आपको पतली पतली लेयर लेते जाना है। जिस तरह से हम French braid बनाते हैं उसी तरह से हमें इस हेयर स्टाइल को करना है। आप चाहे तो इसे डबल पॉनीटेल में भी बना सकते हैं, जैसे कि टू टेल्स भी आप बना सकते हैं, या फिर आप इसे सिंपल सिंगल भी छोड़ सकते हैं। किसी भी हेयर एसेसरी का यूज़ करके आप इसे बहुत ही सुंदर तरीके से किसी भी पार्टी फंक्शन में करके जा सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लगेगा। इंडियन एंड वेस्टर्न दोनों आउटफिट के साथ आप ये वाला हेयर स्टाइल कैरी कर सकते हैं। वेस्टर्न आउटफिट के साथ अगर आप डबल पॉनीटेल करते हैं ना, टू टेल्स बनाते हैं इस हेयर स्टाइल को करके, तो आपका हेयर स्टाइल इतना ज़्यादा सुंदर लगेगा, इतनी सुंदर आपको ये लुक आएगी। तो बहुत जल्दी ना मैं आपके साथ वो वाली वीडियो भी शेयर करूँगी जिसमें मैं टू टेल्स बनाकर दिखाऊँगी। तो इस हेयर स्टाइल में मैंने फ्रंट में French braid बनाई है, फिर मैंने उसे सिंपल ब्रेड बना दिया है क्योंकि मैंने बाकी के बाल ओपन ही छोड़ने हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से बहुत सिंपल हेयर स्टाइल है। इसमें डिफरेंट ये है कि एक तो हमने Zigzag Style बनाया है जिससे कि इसकी लुक और ज़्यादा अच्छी आ गई है, और जो French braid बनाई है वो हमने बिल्कुल सीधी सीधी बनाई है, बिल्कुल स्ट्रेट बनाई है, और बीच में हमने सेंटर पार्टीशन कर दिया है Zigzag Style में, जिससे इसकी लुक और भी ज़्यादा अच्छी आ गई है। ये ये वाला हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है।
तो बिल्कुल क्लोज से आप देख सकते हैं कि मैंने इस हेयर स्टाइल को किस तरह से बनाया है। बहुत आसान तरीके से आप बना सकते हैं, किसी भी पार्टी फ़ंक्शन में इस हेयर स्टाइल को कैरी कर सकते हैं। जस्ट और just three to three to four minutes ही लगेंगे आपको इस हेयर स्टाइल को बनाने में। आप चाहे तो किसी की हेल्प ले सकते हैं, जिससे French braid बनानी आती है उससे आप ये वाला हेयर स्टाइल करवा सकते हैं। खुद अपने बालों में ये वाला हेयर स्टाइल करना थोड़ा सा मुश्किल है, तो जिसे French braid आती है आप उसे ये वाली वीडियो दिखाकर ये वाला हेयर स्टाइल बनवा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो इस हेयर स्टाइल को पॉनीटेल में कैसे बनाना है या फिर टेल्स में कैसे बनाना है, इसकी भी मैं वीडियो जल्दी शेयर करूँगी। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये वाला हेयर स्टाइल आपको इजी लगा है, स्टाइलिश लगा है, मुझे ये कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देखिए दोनों ब्रेड्स को मैंने लास्ट में इस तरह से रबड़ बैंड डाल दिया है। आप इसे किसी भी हेयर एसेसरी के साथ डेकोरेट कर सकते हैं। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.